क्या बात है गोलू और रीटा तुम लोग इधर क्या कर रहे हूँ किसका वीट कर रहे हूँ बताओ क्या हुआ मम्मा मुझे खेलने जाना है हम लोग खेल के आजाए क्या थोड़ा सा नई बेटा रात हो गया है अभी नहीं जा सकते तुम अभी साम हो जाएगा तो फिर चुड़ेल भी आती है मम्मा हम लोग जल्दी आ जाएंगे ना थोड़ा देर बस खेलेंगे फिर वापस आ जाएंगे ठीक है जाओ बड़ थोड़ा जल्दी आ जाना मुझे बहुत फिकर रहेगी तुम्हारी ठीक है मम्मा आ जाएंगे जल्दी आएंगे ठीक है मम्मा बाई मम्मा फिर यह करकर बच्छे जाने लगते हैं फिर जाते जाते हुआ एक नदी के किनारे पहुँच जाते हैं फिर वह उधर पास बहुत खिलते हैं मस्ती करते हैं खिलते खिलते बच्छों को ताइम का पता नहीं चलता है फिर याद आता है चलो मम्मी बुलाई थी जल्दी जाना है याद है ना हाँ बहन चलो नहीं तो मम्मी चिल लाएगी फिर यह कहकर बच्छे लोग जाने लगते हैं जाते जाते रास्ते में एक सुनसान सड़क पड़ता है यहां बच्छे पहुंसते ही बहुत घबरा जाते हैं और वर डर जाते हैं तो अचानक से चुड़ैल आती है, तो बच्चे बहुत भर जाते हैं, फिर उपर से एक ओर चुड़ैल आती हैं, अंटी प्लीस हमें जाने दिजे, हमारी मम्य पापा इंटजार कर रहे हैं, अंटी प्लीस अंटी प्लीस अंटी छोड़ दीजिए हम लोग को हम लोग गलती से आपके जगह आ गए हम लोग को जाने दीजिए मुझे बहुत दर लग रहा है प्लीस अंटी जाने दीजिए किसी को नहीं जाने दूँगी मेरे को तुम लोग कर सिकार मिला है मैं किसी को नहीं जाने दूंगी, अब तुम लोग मेरी सिकार हो, अब तुम लोग मेरी जो बोलूंगी मैं वो करोगे, आज तुम लोग को मैं कहीं नहीं जाने दूंगी, हाँ दिदी लोग को कहीं नहीं जाने देना है, हम लोग के सिकार हैं लोग, लोग का साथ जो करना हम फैसला करेंगे नहीं जाने देना है लोग को तुम लोग को शॉषयार बन रहे हो कि चुपचाप से जो कह रहे हैं दीदी वो करो प्ली उत्य हम लोग को तुम लोग के ममी बापा इंतजार कर रहे हैं जाने दिजिए या मेरे भाई को भीज दिजिए मेरे को पकड़ लीजिए आप प्लीस नहीं दिदी ऐसे मत बोलो प्लीस अंटी जाने दिजिए नहीं जाने दूंगी मैं किसी को तुम लोग दोनों जन मेरे पास ही रहोगे और म झाल झाल